दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा reasoning के टॉप फाइव क्वेश्चन दोस्तों, जो सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों, आप कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे तो आपके पेपर में ये सब प्रश्न हमेशा देखने को मिलेंगे। दोस्तों, reasoning में कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, उन प्रश्नों को दोस्तों इस वीडियो में शामिल किया हूँ। और दोस्तों, इन सभी प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए इस वीडियो में आपको बहुत ही आसान ट्रिक बताऊंगा, जिसकी सहायता से दोस्तों आप इन सभी प्रश्नों को बिना पेन उठाए सॉल्व करेंगे मात्र कुछ ही सेकेंड में। तो आइए दोस्तों देखते हैं reasoning के टॉप फाइव क्वेश्चन। देखिएगा दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस टाइप के हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं। दोस्तों, ये मैथमेटिकल reasoning के अंतर्गत आता है, ठीक है, यानी reasoning के भी सेक्शन में क्वेश्चन ये पूछा जाता है और मैथ के भी सेक्शन में ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है। क्वेश्चन पढ़िए, क्वेश्चन कह रहा है एक चींटी तीन मीटर चलती है और फिर चार मीटर ऊंचे एक वृक्ष पर चढ़ती है, वह अपने, ठीक है, कह रहा है अपने मूल स्थान से वह कितनी दूरी पर है। इस पे दोस्तों दो टाइप के प्रश्न बनते हैं, ठीक है, पहला टाइप का और दूसरा टाइप का, ठीक है। तो पहला टाइप का कौन सा बनता है, ये वाला जो क्वेश्चन है इसको मैं सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूं और आप दोस्तों क्या करिएगा, समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। देखिए कह रहा है एक चींटी तीन मीटर चलती है, क्या होती है दोस्तों, एक चींटी तीन मीटर चलती है, यानी मान लेंगे दोस्तों चींटी इस पॉइंट से चल रही है, कितना मीटर चली है दोस्तों, तीन मीटर चली है और फिर चार मीटर ऊंचे वृक्ष पर चढ़ती है। ये वृक्ष मान लेंगे दोस्तों चार मीटर का है, कितने मीटर का है, चार मीटर ऊंचे वृक्ष पर चढ़ जाती है। और प्रश्न अब क्या पूछ रहा है, प्रश्न देखिए पूछ रहा है अपने मूल स्थान से वह कितनी दूरी पर है। मूल स्थान यानी कि ये वाला है, यहाँ पे जहां से चलना स्टार्ट किया है और यहाँ पे पूछ रही है वह कितनी दूरी पर है। तो ये दूरी कहने का मतलब ज्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं, जोड़ लेते हैं, तीन मीटर चली इधर, चार मीटर चली इधर, चार तीन क्या हो गया दोस्तों सात, और सात मीटर आंसर देखते हैं तुरंत टिक कर देते हैं और आंसर गलत हो जाता है। ये ऐसा प्रश्न ये नहीं पूछ रहा है। प्रश्न अगर जो पूछता हुआ कुल कितनी दूरी चली तब तो इसका आंसर हो जाता सात मीटर। पहला टाइप का ये प्रश्न बनता है, वह कुल कितनी दूरी चली, इतना आसान तो पूछेगा नहीं पेपर में। ये क्या पूछता है दोस्तों, वह मूल स्थान से कितनी दूरी पर है, यानी कि ये वाला दूरी पूछ रहा है, ये वाला जो दूरी देखिए जो मैं रेखा खींच रहा हूं ना, ये वाला, ये वाला दूरी पूछ रहा है, यहां से यहां तक की दूरी कितनी है ये चीज पूछता है। तो दोस्तों जब ये पेड़ पे चढ़ी है तो यहां पे क्या हो गया दोस्तों, 90 डिग्री का एंगल बन गया है। कहने का मतलब है दोस्तों ये चार है ना, ये लंब है और ये आधार है, और 90 डिग्री के सामने वाला ये जो दोस्तों एंगल है ये क्या है दोस्तों, कर्ण है। तो कर्ण क्या होता है, कर्ण का मान कैसे निकाला जाता है, तो कर्ण बराबर दोस्तों होता है अंडर रूट लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। कहने का मतलब है कर्ण, कर्ण बराबर क्या होता है दोस्तों, कर्ण बराबर क्या होता है, देखिएगा कर्ण बराबर क्या होता है, कर्ण कैसे निकाला जाता है, अंडर रूट में लंब का स्क्वायर, यानी कि चार का स्क्वायर क्या होगा सोलह, और प्लस आधार का स्क्वायर तीन का स्क्वायर क्या हो जाएगा नौ, सोलह नौ दोस्तों क्या हो जाएगा, सोलह नौ पच्चीस हो जाएगा। अंडर रूट पच्चीस का मान क्या होता है दोस्तों, पच्चीस का मान होता है पांच। तो ये दूरी क्या हो जाएगी दोस्तों, पांच मीटर हो जाएगी। समझने की कोशिश कीजिएगा, ये दूरी क्या हो जाएगी दोस्तों, पांच मीटर हो जाएगी। और पांच मीटर किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर पहले में दिया है, तो आपका ऑप्शन नंबर पहले क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को अच्छे से।
हेलो दोस्तों, एक्सपर्ट्स का मानना है कि रिवीजन के लिए मॉक टेस्ट और पिछले।
समझ गए होंगे। एक बार और समझाने की कोशिश कर रहा हूं, समझिएगा, इसके लिए पेन उठाने की भी जरूरत नहीं होती है। कैसे सॉल्व किया जाता है, तीन मीटर चली है, फिर चार मीटर ऊंचे ब्रिज पर चढ़ गई है और ये दूरी पूछ रहा है, तीन ये चार, तो क्या करेंगे दोस्तों, चार का स्क्वायर क्या होता है सोलह, तीन का स्क्वायर क्या होता है दोस्तों नौ, सोलह नौ क्या होगा दोस्तों पच्चीस, इसको अंडर रूट में रख लेंगे, ठीक है। अंडर रूट ट्वेंटी फाइव का वैल्यू क्या होता है दोस्तों पांच, ठीक है। तो ये कण इस ऐसे आ जाएगा, ये पांच, यानी कि ये दूरी जो होगी दोस्तों यहां से यहां तक की ये पांच मीटर होगी, यानी कि चींटी दोस्तों मूल स्थान से वो कितनी दूरी पर है, तो पांच मीटर की दूरी पर है, और पांच मीटर ऑप्शन नंबर ए में दिया तो आपका ऑप्शन नंबर ए दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और इस टाइप के दोस्तों हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं, तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों इस प्रश्न को आप बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन आपका सीरीज से है, यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह भी पूछा गया क्वेश्चन है। देखिए प्रश्न है, नीचे दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। प्रश्न चिन्ह है कहाँ, देखिए प्रश्न चिन्ह यहाँ श्रृंखला में दिया गया है और यहीं पे पूछ रहा है कि कौन सी संख्या आएगी। तो दोस्तों सीरीज से रिलेटेड कभी भी आपके पेपर में प्रश्न है तो आप क्या करेंगे, सीरीज को देखेंगे, सीरीज कैसे आगे चल रही है। तो जैसे दोस्तों ये सीरीज कैसे चल रही है देखिएगा, तीन है दोस्तों, तीन के बाद पांच, पांच के बाद छह, छह के बाद दोस्तों बारह हुआ, फिर बारह, उसके बाद प्रश्नवाचक चिन्ह चौबीस छब्बीस। यानी कहने का मतलब है अगर जो आप डिफरेंस देखें दोस्तों, यानी अंतर देखें तो तीन के बाद पांच हुआ दो, फिर पांच के बाद छह एक, छह के बाद दोस्तों बारह हुआ छह, बारह के बाद दोस्तों बारह है यानी कि जीरो, फिर उसके बाद प्रश्नवाचक चिन्ह, उसके बाद से दोस्तों चौबीस और छब्बीस है यानी कि दो इधर, ठीक है। यानी ये यहाँ पे आपको कुछ नजर नहीं आ रहा होगा इस टाइप से कि ये सीरीज कैसे आगे बढ़ रही है या घट रही है, कुछ भी इस यहाँ पे आपको समझ में नहीं आएगा। यहाँ पे देखेंगे दोस्तों दो एक छह जीरो ऐसे कोई कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है। जब इस टाइप से आपके सीरीज सामने आ जाए और दिखे कुछ भी जब समझ में ना आए तब क्या किया जाता है दोस्तों, देखिएगा तब किया जाता है हम एक एक संख्या को छोड़ के सीरीज को सॉल्व करते हैं। कहने का मतलब है तीन के बाद दोस्तों हम पांच छोड़ देंगे छह, ठीक है, छह के बाद दोस्तों बारह छोड़ देंगे, ये वाला ये वाला बारह लेंगे, फिर बारह के बाद दोस्तों ये प्रश्नवाचक चिन्ह छोड़ के चौबीस, ठीक है। यानी कहने का मतलब है देखिए क्या हुआ, तीन दूना के छह, छह दूना के बारह, बारह दूना के चौबीस, यानी क्या हो रहा है मल्टीप्लाई टू हो रहा है, यानी कि दो गुना हो रहा है, तीन दूना के छह, छह दूना के बारह, बारह दूना के चौबीस, ठीक है। अब देखिए अब क्या करेंगे, दूसरे बार दूसरा जो है जो बचा है बीच वाला उसे हम लेके चलेंगे। कहने का मतलब है पांच के बाद दोस्तों।